गाइज आपके Windows 10 में audio से लेटेट किसी भी तरह की problem हो रहा है audio वगर नहीं आ रहा है या audio वगरा से लेटेट और भी कुछ problem हो रहा है तो आप इस problem को completely solve कैसे करेंगे तो गाइस जैसे मैं आपको यहां पर पहला process बताता हूं कि पहला process मापको करना क्या है पहला process मापको करना यह है कि आपको अपने Windows की start menu जाना है और यहां पर आपको अपने Windows को एक बर restart कर लेना है क्योंकि क्या होता है कि कभी को और restart करने से भी जो आपका यह problem है यह problem आपका तो आपको यहां पे अपने Windows पे रे स्वार्ट कर लिना है और चेक करना है कि आपका जो अडियो जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम आपका फ्रॉब्लम हुआ है कि अगर इनकेस आप दल आपका यह प्रॉब्लम शॉल्ब नहीं होता है तो अब मैं आपको second process बताता हूं इस तरह से मूटना किया है यहां पर देखने को मिलेगा तो आपको हुआ पर चेक करना है की यहां करने अब करना है तो हुआ करना है तो है क्यां पर बिल्टलेगों से कॉन नी मूट हो जाता है जिसकांस आपका इसको प्रोब्म हो रहा है तो यहां प्रोब्म हो रहा है तो यहां को चेक करना है कि आपको अपने लाप्टोप के आपको अपने देटों सिस्टम के कीबोर्ड में Windows प्लस आर बटन को प्रेस करना है और यहां पर आपको जो रॉन प्रोगाम है यहां पर अपको एक कमांड बताने वाला हूँ तो आपको यहां पर उस कमांड को आपके यहां पर टाइप करना है जैसे आप यहां पर देखोगे यह कमांड है आपको यहां पर इस कमांड को यहां पर टाइप करना जैसे आप यहां पर देख सकते हो तो आपको इस कमांड के यहां पर टाइप करना है और आपको इसे ओके कर देना है और आपके सामने डिवाइस मैनेजर आपके सामने ओपन ह चुका है और आपको करना किया है कि जैसे आप इहां पर दिखोंगी यहां पर एक इंदिकर करना है तो आपको इसकी ओपर राइट क्लिक करना है और यहां पर यहां आपको करना यह है कि आपको यहां पर search automatically for drivers आपको क्लिक करना है और मैं आपको बतादा दूँ कि जब भी आपको किसी भी driver को अपडेट कर रहे हो तो यहां पर आपके system में डिटेट करना है और इसे करने के बाद आपको अपने system री start भी कर लेना है और restart करने के बाद आपको यहां पर चेक करना है कि आपका जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम आपका होई है की नहीं अगर इंकेज अगर आपका यह problem solve नहीं होता है तो अब मैं आपको फोर्थ प्रॉसेस में बी आपको अपने keyboard में Windows प्लस और बटन को प्रेस करना है और यहां पर आपको वापस से उसी कमांड को यहां पर टाइप करना है जैसे मेरे आपको यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर टाइप करना है और आपको इसे कर लेना है और आपको डिवाइस मैनेजर है वह आपका ओपिन हो जाएगा और उपिर होने के बाद और आपको कुके स्विक दोडिके ही यहाँ पर और को एक और आपको इस पीछ पृप्सिन दिने की मिलेगा तो आपको इसके उपर ब् показ चले जाना है और इसके अप्र निम्ट करना की यहाँ पर लीक रडिखो कर ने कूर रहा है तो आपको इस यहाँ और यहां पे आपको रूल बैकि का आपके अब हुआ है एनेवल हाइने आपको इसे हो रहा है इनेवल्हयस hadaT है यहां पर आपका यह इनेवल है कि है आप को हमगति इन्य Черड आपको इनेवल डिवास का हद्री का मान हिसले है इनेबल डिवाइस आपको आपशन हों रहा है तो आपको कहता है स्टेकर है वो आपकाषनी दाएवर, आपको को हो रहा है प्रीकर्टेन मेरे जो है वो मेरी दिशियेबल नाधे च्र defensive यहां पर करना के है कि आपको उससी पारिक ते अगर इनके सब्सक्राइब रहता है तो और आपको इस पर क्लिक करना है और प्रिक करने के बाद आपका ड्राइवर है वो रोल बैक होगा जैसे मान के चले कि करते हो तो उससे पहले जो ड्राइवर को क्लिक कर रहा है город है तो वो उस ड्राइवर में आपका ये जो ड्राइवर है यह sind कि करते हो salvage CHA dr ray रैवर है कि वो अपको प्रफर ट automatically restart कर लिभाये अario नहीं कर दो करना है कि आपको यहांप को अधो ट्राइवर है ऑपको तरीके से हुआ अगर इनके और आपका यह प्रावलम इए रव्याज़ होता है तब भी तब आपको एक बार फिर से आपको करना यह है कि जैसे आप यहां पर देखो कि यहां पर आपको अनिस्टॉल डिवाइस का आपको यहां पर ऑप्शन हो रहा होगा तो आपको करना क्या है कि आपको यहां पर अनिस्टॉल डिवाइस पर क्लिक करना है और आपको इसे तु यहां पर जो हरो हो जैसे से आप के यहां पर धिखो के यहाँ पर यहां पर सामने को उब्तिक हो रहा है और यहां पर आपको अपने सिस्टम को रहि conteú ht करनी क्लिक निरहा है तो आपको यहां पर इसे रे स्टार्ट करना है और री स्टार्ट करने के पाद आपको यहां पर चेक करना है कि आपको जो और यूवर कर रहा है झाया है होता है अगर इसके बाद आपने प्रॉब्लम स्रॉल नहीं होता है तो आपको करना क्या है कि जैसे आप यहां पर देखोगी यहां पर आपको आपको एक्शन वाले बटन पर क्लिक करना है और यहां क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है कि आपको यहां पर फिर से आपको देखना है कि आपका जो इन स्पीकर जो है वह आपपन पर कर रहा है कि नहीं मैंने आपका यहीं है वह प्रॉपर य कि सवोकर कर रहा है कि तो अब यहजिए अपर दीषट। in theaks कि यहापको त्रबल मीजिए करना है कि यहाप होग उसक्ला क्लिक करने के mpर एधिशनल specially अपने किनके हैं आप दो आपको इस आप्सन पर जाना है और यहां पर नोट करना हाए ओडियो इस डपल सुट का ऑप्सटन जैसे आप हाप तो आपको करना है और यहां पर आपको इसे करना है कि आपका जूबर शूट करने के बाद वह आपका प्रवलम होता है कि आपको यहां पर रवल सूट करना है। गोजाएगा अगर इनले ट्रावल एक लिए अगर आपका यह प्र प्रब्लम स्वाविशन नहीं होता है तो अब मैं आपको यहां पर आपको करना क्या है तो अप्रोक ब्रॉजर को आपको यहां पर यहां पर टॉप करना है टेल्ड्र आपको करने है कि आपको वहाँ पर चिस भीकंपनी का अपको फिल्स को आपको आपको और अधर करना है और आपको हैं बहुत सोड़ा ओप्शन आपको हो जाएगा तो आपको करने क्या है कि आपको वहां पे चीज़ भी कंपनी का आपका लैप्तप उसका पर आपको ऑफिस्ट्सल मनें वैबसाइट पे चले जाना है मनें ड्राइवर्स और डाउनुट्स का आपको आपको आपको तो आपको तो अगर आपद कमपनी का लापनी सब्सक्राइब और आपको करना है कि अब आपको यहां पर अपने लाप्टप आप कर तो अपको टाइब करने हैं और जिन लोग को मालूम नहीं कि कि आपके laptop का serial number क्या है तो मैं उन लोग बदा दू कि आप अपने laptop के और नीचे दिखे गए वहाँ पर एक sticker लगा हुआ दिखेगा आप अपने laptop को नीचे के और देखेगा और उस sticker में आपके laptop का पूरा आपके laptop का model number आपका serial number तो कुच आपको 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 वहां पर रहा है कि यहां पर आपको अगर अगर आपका अगर अगर सकते हैं तो आपका यहां पर स्रील नमबर को सकते हैं तो मैं से लिखा था और आप यहां पर देखो कि यहां पर स्रील नंबर टाइप करने के बार आपके लापटब के जूम और है क्या मॉडल है और स्रील नंबर है आपने हैं पर सो हो जाएका से आप देख सकते हो फूटल डिटेल आपको आपको ड्राइवर्स एंड डाउलोड वाले सेक्षन में च यहां फोड़े अपर दाव्या चाह्तूरो आपको वी स्ट्रीक में और आपको भी उसी तरीके से सिर्फ अधम्टबर लेशवड शेल रर्लैवर्स भीडाब्या ना में बुल systematically अगा हो आपको पारjust कि ट्रेजिवस्टासWow यहाद हो करना है यहाँ पर आपको ए ड्राइबर ड्राइबर इसे ड्राइबर को इस है अज्ट चुमु सो बहुत हो रहा है तो आपको उससे डावलोट क्र लेना है अगर आपको इहां पर इन के सगर और और बिद्लस राइवर रिद्टे माय आपको से उससे के सब द्लना आड़ आपको मिल राह다LI स्थ्ट में उसे इंस्टाल करना है और इंस्टाल करने के बाद आपको चेक करना है कि आपका आपका जो साल हुआ है कि नहीं नहीं और जो प्रलोम आ था ता और इस ताप आपका स्वा अगर इन consecutive episode हपर भ्राइबर दो आफोरै और मैं आपको डाफ theater आपको से हुआज़ को सब्सक्राइब यह कंट्रूल वैंनिंग ङाना है और यहां प्सक्राइब करना है के यहांपट के सामने अप्च्ण हो रहा होगा तो आपको यहां पर आपने होड़ पार और एक सामने सामने थेंप्रीद का कुछ इस तरह की इंटर्फेस हो तो आप यहां पर जाओ पर आपको इसे लारज आइकन कर लेना और यहां आपको आपको डिकाउबरी को अप्श्न आप पर मालूम नहीं करने से क्या हता है तो मैं उनलूग के बता दोग करने से क्या हुआ कि यहां पर आपका जो सिस्टम है जो तरफ चला जाएक वह डो तीन दिन आपका पीछे चला जाएगा में पास्ट में चला जाएगा जैसे आप यहां पे जूल यहां पे पिसेट में पर सिल्पने करोगे तो उस देट ओ यह प्राब्म नहीं था और आपका जो अडियो था वो प्रॉपर तरीकर से वर्ट कर रहा था तो यहां पर आप अपने सिस्टम को रिजिस्टर बोगे एक दू दिन पीछे कर गए तो आपका जो दिन पीछे जो भी डिट आपके हम पे इस लेकर गे तो उस डिट में आपका सब्सक्राइब जाएगा और ओने के बाद आप का जीस्टम वे क्षे जैसा भी था वह ऐखी जाएका हो जाएगा अगर मान किसलिए अगर ऑब करने के बाद Сक्रेंपर क्लिक करना है औरत करनी के बाद आपको डेट और टाइम यहां पर शो होता है तो आपको करना क्या है कि आज के डेट के नियरी जो भी आपको यहां पर देट करता हूं और यहां पर आपके सामने कुछ इसतरा का इंटर्फौिश ओंगा और यहां पर आपने सी ड्राइप को स्लीक करने के बाद आपको इसे फिनिस कर देना है और अधिनीश करने के बाद आपका system है वो रिश्टॉर होना स्टार्ट हो जायेगा और मैं बता दूँ कि रिश्टॉर ऑने में किन एक बटन पर दो तीन फैट लगा दिजेगा जिससे एक सस्क्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए